आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर के कक्षाई शिक्षण में सभी भैया बहनों का हार्दिक स्वागत। आज हम संस्कृत के एकादश पाठ सावित्रीबाई फुले के प्रश्नोत्तर जो शेष बच गए हैं, उनको पूर्ण करेंगे। पहला और तीसरा प्रश्न हमने पहले कर दिया था। दूसरा प्रश्न है, पूर्ण वाक्येन उत्तरत। पूर्ण वाक्य में उत्तर दीजिए। क किम किम सह माना सावित्रीबाई स्वदृढ़ निश्चयात न विचलती। किस किस के साथ सावित्रीबाई स्व अपने दृढ़ निश्चय से विचलित नहीं हुई? यानी उनके साथ क्या क्या हुआ जिसके कारण से वह अपने निश्चय से विचलित नहीं हुई? तो उसका उत्तर है, स्व उपरी धूलिम प्रस्तरखंडांच सह माना सावित्रीबाई स्वदृढ़ निश्चयात न विचलती। अपने ऊपर धूल और पत्थर के टुकड़े के फेंकने से सावित्रीबाई अपने दृढ़ निश्चय से विचलित नहीं हुई। ख है, सावित्रीबाई फुले महोदया पितरो नाम किमासित। सावित्रीबाई फुले महोदय की माता पिता का क्या नाम था? सावित्रीबाई फुले महोदया मातु नाम लक्ष्मीबाई, पितु च नाम खंडोजी आस्ताम। यानी सावित्रीबाई फुले महोदय की माता का नाम लक्ष्मीबाई और पिता का नाम खंडोजी था। ग विवाहानन्तरम् अपि सावित्र्या मनसि अध्ययनम अभिलाषा कथम उत्साहं प्राप्तवती। विवाह के बाद सावित्री के मन में अध्ययन की अभिलाषा किस प्रकार उत्साह प्राप्त किया? विवाहानन्तरं सावि अनन्तरमपि सावित्र्या मनसि अध्ययनाभिलाषा स्वपत्यु प्रयत्नेन उत्साह प्राप्तवती। विवाह के बाद सावित्री के मन में अध्ययन के प्रति अभिलाषा अपने पति के प्रयत्न के प्रयत्न से उत्साह प्राप्त किया। घ जलम पातु निवार्यमाणा नारी सा कुत्र नीतवती किंचा कथयत। जल लेने के लिए जल प्राप्त करने के निवारणार्थ नारी को कहाँ ले गई और क्या कहा? जलम पातु निवारण माणा निवार्यमाणा नारी सा निजगृहम गतवती। यानी जल लेने के लिए, निवारण के लिए उसने नारी को अपने घर ले गई। तड़ागम दर्शित्वा कथयम, तालाब को दिखाकर कहा, चयत यथेष्टम जलम नयत, यहाँ से पर्याप्त जल लीजिए। सार्वजनिक नो अयम तड़ाग, यह तालाब सार्वजनिक है। अस्मात् जल ग्रहणे नास्ति जाति बंधनम, यहाँ जल ग्रहण करने का कोई जाति बंधन नहीं है।
यह है कासाम संस्थानाम स्थापनायाम फुले दंपत्ति अवदानम महत्वपूर्ण। किस संस्थाओं की स्थापना के लिए फुले दम, फुले दंपति का योगदान महत्वपूर्ण है? तो दो प्रकार की सेवाएँ संस्थाएँ उन्होंने गठित की थी, महिला सेवा मंडल और शिशु हत्या प्रतिबंधक गृहम इति संस्थानाम स्थापनानाम फुले दंपत्ति अवदानम महत्वपूर्ण। चाहे सत्यशोधक मंडल से उद्देश्य किमासीत? सत्यशोधक मंडल का उद्देश्य क्या था? सत्यशोधक मंडल से उद्देश्य उत्पीड़ितानां समुदायानां स्वाधिकारान् प्रति जागरणम आसीत्। उत्पीड़ित समुदाय को अपने अधिकारों के प्रति जागरण ये सत्यशोधक मंडल का उद्देश्य था। तस्य द्वयो काव्य संकलनयो नामनी के, उनके दो काव्य संकलन के नाम क्या है? तो उन्होंने दो काव्य संकलन लिखे थे, एक तो है काव्य फूले और दूसरा सुबोध रत्नाकर, ये दोनों उसके काव्य संकलन थे। चौथा प्रश्न है यथा निर्देशम उत्तरत, निर्देश के अनुसार उत्तर दीजिए। इदम चित्रम पाठशालायाः वर्तते, यह चित्र पाठशाला का है। अत्र वर्तते इति क्रियापदस्य कर्तृपद किम? वर्तते यानी है, ये क्रियापद है, इसका कर्ता क्या है? तो चित्रम। फिर है तस्या स्वकीयम अध्ययनम अपि स एव प्रचलति, अस्मिन् वाक्ये विशेष्य पदम किम? इस वाक्य में विशेष्य क्या है? तो अध्ययनम ये विशेष्य है। अपि यूयमिमां महिला जागिथ, अस्मिन् वाक्ये यूयम इति पद केभ्यः प्रयुक्तम? यूयम किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो छात्रेभ्य इनके लिए प्रयुक्त हुआ है। सा ताः स्त्रिय निज गृहं नीतवती, अस्मिन् वाक्ये सा इति सर्वनामपदस्य कस्य प्रयुक्तम? वह उन स्त्रियों को अपने घर ले गई, तो वह कौन? सा किसके लिए प्रयोग हुआ है? तो सावित्रीबाई महोदयाये। यहाँ है शीर्ण वस्त्रावृता तथा कथिता निम्न जात्याः कांचित नार्यः जलम पातुम याचन्ते स्म। अत्र नार्य इति पदस्य विशेषण पदानि कानि सन्ति कानि च इति लिखत। नार्य इस पद का विशेषण क्या क्या है? तो शीर्ण वस्त्रवृता, तथा कथिता, निम्न जातिया और कांचित, ये चार नारी शब्द के विशेषण है, वो लिखने। पांचवा है अधोलिखितानि पदानि आदृत्य वाक्यानि रचयत। पदों के आधार पर वाक्यों का निर्माण किए। स्वकीयम छात्र स्वकीयम पुस्तकम आदाय गच्छति, छात्र अपनी पुस्तक लेकर जाता है। सविनोदम राम सविनोदम मित्रेण सह वार्तयति, राम विनोद के साथ विनोद यानी हँसी मज़ाक के साथ, मित्र के साथ बातचीत करता है। सक्रिया, सावित्रीबाई फुले नारी जागरण सक्रिय आसीत्। सावित्रीबाई फुले नारी जागरण में सक्रिय थी। प्रदेशस्य महाराष्ट्र प्रदेशस्य इयं रत्नमस्ति। मुखरम सा नारी जागरणे मुखरम कार्यम् अकरोत्। सर्वथा सावित्रीबाई सर्वथा नारी जागरणे समर्पिता आसीत्। छठे में भी अधोलिखितानि पदानि आधृत्य वाक्यानि रचयत। ऊपरी वृक्षस्य उपरि खगा तिष्ठन्ति। आदानं विद्यायाः आदानं प्रदानं सदैव कुर्यात्। विद्या का आदान प्रदान सदैव करना चाहिए। परकीयं कदापि परकीयम अन्नं वृथा न कुर्यात्। विषमता नारी नरयो कदापि विषमता भवेत्, विषमता न भवेत्। व्यक्तिगतं वयं व्यक्तिगतं स्वार्थं त्यक्त्वा सर्वहितं चिन्तयेत्। आरोह वृक्षे आरोहं हानिकारक अपि भवति, चढ़ना हानिकारक हो सकता है। अधोलिखित पदानां समार समानार्थक पदानि पाठात् चित्वा लिखत। ये जो पद दिए हुए हैं नीचे पद दिए, इनके समानार्थक पद छांट करके लिखना। शिक्षण है उसका समानार्थक पद है अध्यापने। पथि यानी मार्ग में, मार्गे। हृदय हृदय में या मनसी मन से। इच्छानुसारम यथेष्टम। योगदानम अवदानम। निरंतरम अविरतम। अधोलिखित पदानां लिंग विभक्ति वचनम स लिखत। धूलिम तो ये स्त्रीलिंग शब्द है, द्वितीया विभक्ति का एक वचन है। नामनी नपुंसकलिंग और सप्तमी विभक्ति का एक वचन है। अपरह पुल्लिंग प्रथमा विभक्ति का एक वचन। कन्या नाम स्त्रीलिंग शब्द है कन्या और षष्ठी विभक्ति का बहुवचन है। सहभागिता स्त्रीलिंग प्रथमा विभक्ति का एक वचन। नापिते पुल्लिंग तृतीया विभक्ति का बहुवचन। सातवां है उदाहरणम मनुसृत्य निर्देशानुसारम लकार परिवर्तनम कुरुत। सा शिक्षिका अस्ति, ये लंग लकार का वाक्य है नहीं, लट लकार का वाक्य, इसको लंग लकार में बदलना है। तो क्रिया को लंग लकार में बदलना है, क्रिया बदल जाएगी तो वाक्य बदल जाएगा। तो अस्ति की जगह लंग लकार का आसीत हो जाएगा। अस्ति प्रथम पुरुष का एक वचन है तो लंग लकार में प्रथम पुरुष का एक वचन आसीत हो जाएगा। सा शिक्षिका आसीत। सा अध्यापने संलग्न भवती, इसको लृट लकार में बदलना है तो भवती की जगह भविष्यति हो जाएगा। सा अध्यापने संलग्ना भविष्यति। स त्रयोदश वर्ष कल्प अस्ति, इसको लंग लकार में बदलना है तो उदाहरण की तरह अस्ति की जगह आसीत हो जाएगा। स त्रयोदश वर्ष कल्प आसीत। महिला तड़ागात जलम नयंती, लोट लकार में बदलना है तो नयंती ये प्रथम पुरुष का बहुवचन है तो नयंतु हो जाएगा। महिला तड़ागात जलम नयंतु। वयम प्रतिदिनम पाठम पठामः, इसको विधिलिंग लकार में बदलना है तो पठामः ये उत्तम पुरुष का बहुवचन है तो विधिलिंग में उत्तम पुरुष का बहुवचन हो जाएगा पठेम। वयम प्रतिदिनम पाठम पठेम।
यूयम किम विद्यालयं गच्छत, लट लकार में बदलना है तो गच्छथ की जगह गमिष्यत हो जाएगा। ते बालका विद्यालयात् गृहं गच्छन्ति, इसको लंग लकार में बदलना है तो गच्छन्ति की जगह अगच्छन हो जाएगा। प्रथम पुरुष का बहुवचन है तो ते बालका विद्यालयात् गृहम अगच्छन। धन्यवाद। ये ग्यारहवा पाठ के प्रश्नोत्तर सभी हम सबको कॉपी में करने हैं और इनको याद भी करने हैं। और आज का ये पाठ पूर्ण हुआ। जय हिंद, जय भारत।